हेलो देर शुडेंट्स वेलकम आई यूटूब चैनल इस्किल क्लासेज में आज हम आपको पढ़ा रहे हैं क्लास सेवन की मायत एक्ससाइब 6.2 और कोश्चन नमबर है 5 प्रीबिएस वीडियो में कोश्चन नमबर 4 तक कंप्लेट करवा चुक अगर अभी तक आप वीडियो स्लूशन करिए और एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करके बताईए प्रीबिएस कोश्चन में भी हमने रिलेटेड यही पढ़ाया वा क्योंकि सिंपल एक्वेशन का चैप्टर चल रहा है और उससे से रिलेटेड हमने आपके कोश्चन पढ़ाए हो तो बहुत ध्यान से पढ़ें और समझें और प्रीवेस वीडियो कर आप नहीं देख पाए हो यह सभी कोश्चन जो रह गए हो कोश्चन नंबर फोर तक तो आपको नीशे डिस्क्रिप्शन प्लेलिस के लिंग मिल जाएगी यह सब सभी वीडियो पढ़ सकते हैं चले देखें आप इस स्लूश मुल्टीप्रिकेशन जब भीकल्टो करके फ्रेक्शन दिया याई रच्पराइगे तो से गेंगे और सबसे पहले अपर अश्चे करके रिया और सफ्लिप है करके हैं अब देखिए किसी भी bracket के पहले अगर 2 लिखाओं तो 2 से क्या होता है कि उस brackets के अंदर जो भी number दी जाओं उस पर multiplication करते हैं यहनि 2 का multiplication x में करेंगे तो answer हमारा हो जाएगा 2x plus और 2 का multiplication 3 में करेंगे तो 2 3 जा 6 equal to फिर 7 का multiplication इसी तरह same करेंगे तो 7 का multiply करेंगे तो 7 x हो जाएगा और minus 7 का 2 को multiply करेंगे 7 to the 14 अब देखिए यहाँ पर question क्या बने 2x plus 6 equal to 7 x minus 14 तो यहाँ पर आप solution पर धियान देंगे कि जो भी अल्फा जो अल्फा बेटिंग नंबर होंगे निए x related हो या a related हो या p लिखाओ कहीं पर भी तो वह आप alphabet alphabet एक तरफ कर लेंगे और number number हम एक side note कर लेंगे तो देखिए यहाँ पर कैसे करेंगे यहाँ पर लिखा हुआ है आपको 2x लिखा है तो और 2x लिख लिजे यहाँ पर देखिए plus 7x है तो इसको आप इधर ले आएंगे यहाँ आर्चेस से lhs की जब और लेकर आएंगे तो sin chain हो जाएगा तो minus 7x लिखेंगे यहाँ प्लस चरी देखें कुस्मस क्या करें रहें 2x-7x लिखा हुआ है तो देखिए यह है plus 2x और minus 7x तो जब plus और minus के number दिये जाए तो greater number से lowest number minus कर देते हैं यहाँ 7 से 2 minus करेंगे तो यह हो जाएगा 5x और sign हमेसा लगाएंगे जो greater number होगा यहाँ 7x greater number है तो 6 sign लगा दीजे माइनस 5x इक्वल टू अब देखिए minus 14 minus 6 जब आपके दोनों number minus minus के हों तो दोनों को हम लोग प्लस कर देते हैं यहनि minus 14 minus 6 यहनि plus हो जाएगा 20 हो जाएगा और sign लगाएंगे minus का ध्याना कि जब भी numbers आपकी digit दिया है minus minus के तो दोनों number को plus कर देते हैं तो sign हम हमेसा minus का ही लगाते है तो कुछ rules समया पर पढ़ा रहे है number related sign related तो उनको भी देखते चलिए हम जब यह plus और minus के number दिये जाए तो आप इध्याने की greater numbers lowest number minus करना है और sign हमेसा greater number वाला ही लगाते हैं दोनों number आपके minus minus के दिये जाएंगे दोनों number स आपको plus कर लेने हैं तो उसको plus करके लिख लिए और sign minus का ही put up करिए अब देखिए यहां पर solution क्या होगा जब दोनों तरफ आपके minus minus के sign दीखे हैं तो इनको आप कट भी कर सकते हैं यह ऐसे cut भी हो जाते हैं यह minus minus आप इसको कट भी कर सकते हैं तो question आपको हो जागा 5 x equal to 20 और यह 5 x में लिखा हूँ इस तरह आप इस solutions को कर सकते हैं very easily questions हैं जो भी questions आपको दिये जाए सभी questions को ऐसे solution करना है जब भी आपको fraction multiplication हो तो cross multiplication करिए और value जो भी दी जाए bracket के पहले कोई भी number लिखे हो उनका multiplication कर लेंगे question समझ मैं वीडियो पसंदार लाइक जरू करते चलिए इससे motivation मिलता रहा है और जो भी important questions हो वो सभी question में आप पढ़ाने का पुरा प्रयाज कर रहा हूँ तो आप पूरा वीडियो देखिए जिससे सभी questions आपके clear हो जाए तो कि a question और b question बिकुश सेम है यहाँ पर question important है या थोड़े से difficult लग रहा है कि हाँ अमारे बच्चों को समझ में नहीं है कि problem लगेगी तो वो question मैं आप पढ़ाया दे रहा हूँ वीडियो पसंदा रहा हो तो लाइक जरू करते चलिए और आप हमारे चैनल पर नाए हो अभी तक आपने subscribe लाइक जरू कर लिजिए बिल आइकन आल पर प्रसकर जिसे आपको next video की notification भी आपको मिलती रहे क्योंकि यहाँ पर मैं पूरी exercise पढ़ाना है पूरी exercise पढ़ाऊंगा और जो भी 6 है 7 है 8 है यह सभी exercise आपको पढ़ने के लिए मिलेंगी तो आप यहाँ पर questions तो इसलिए subscribe जरू कर लिजिए जिसे आप आपको सभी questions की आपको वीडियो की link और वीडियो की notifications आपको मिलते रहे हैं देखें आपने इस question क्या कह रहे हैं आपसे 2 x-9 और यह भी bracket में closes हो जाएगा upon 7 और plus x upon 3 equal to 3 तो देखें एक छोटा से थोड़ा से long question दिया गया है और थोड़ा से इसको step by step अगर हम ध्यान में भी clear हो जाएगे तो बहुत ध्यान दीजें देखें से पहले आपे brackets के number दीए तो brackets पर multiplication कर सकते हैं 2 का multiply करेंगे तो 2 x हो जाएगा minus और 2 का 9 में कर देंगे तो 2 9 जा 18 यनि brackets हमने open कर लिए और multiplication कर लिया अपन 7 लिख लेंगे और यह हो जाएगा plus x upon 3 equal to 3 अब देखें य यह कुछ form सकर बन रहा है तो यह हमारा एक fraction type भी नहीं यह एक number हो गया और एक यह number हो गया तो दोनों हमारे number कैसे मिल रहा है fraction wise मिल रहा है तो आप क्या करिए कि यह fraction related solution भी कर सकते हैं 7 और 3 का LCM ले लिए लिए तो 7 3 का LCM ले ले लेंगे तो 21 हो जाएगा 7 का Dividation 20 में करें 7 3 21 और 3 का multiplication उपर कर देंगे तो इस जो number दियागा अभी multiply नहीं कर रहा है सिर्फ number note कि यह ले रहे है प्लस और 3 का multiply 21 में करेंगे 3 7 21 और 7 का multiply x में करेंगे यहां पर क्योंकि 1 x लिखा हुआ है तो 7 7 x equal to 3 हाँ यहां पर एक बार आउर ध्यान दीजी कैसे करेंगे 7 और 3 का LC ले ले लिए 7 3 21 हो गया है LCM आगा 21 आ जाएगा 7 और 21 का डिवाडेशन करते हैं पहले 7 3 21 और 3 का उपर इनी निम्रेटर से multiplication करना है तो इसको ब्रैकेट में लिख लिए और multiple करके यहां पर number note कर दिये प्लस और 3 का multiply 3 का डिवाडेशन के इससे 21 में 3 7 21 और 7 x ठीक है चलिए देखें आप इसी ब्रैकेट से open करते हो multiplication कर लेते हैं तो 3 2 जा 6 x यहां पर 6 x लिए और 3 18 जा 54 18 3 जा 54 प्लस और यह हो जागा 7 और ब्रैकेट भी open कर लिए multiplication अपान 21 ठीक इक्वाल टू 3 और यहां पर 3 अपान 1 माल लेते हैं तो यह क्या हो जागा एक फिफेक्शन multiplication बन जा जाएगा आपको अब देखें 6 x लिखा हुआ है और यह 7 x तो यह प्लस का 6 x है धिहान लेकिए नंबर सी धिहान लेकिए किस नंबर को कैसे हम solution कर सकते हैं यह प्लस 6 x और यह प्लस 7 x तो दोनों को प्लस कर लिए यह क्या हो जागा 13 x माइनस 54 अपान 21 इक्वाल टू 3 अपा 54 कोई चेंडमेंट होगा नी कि 1 का नंबर किसी multiply करते हैं तो वही नंबर हमें मिल जाते हैं और equal to 3 का multiply यहां पे कर लेंगे तो 3 बंजा 3 और 3 तूजा 6 हमने direct यहां में multiplication कर लिए बहुत ध्यान दीजिए कैसे देखिए 1 का multiply करेंगे तो 30 x माइनस 54 उसे दर लिखा रहा रहे और 3 का multiply इसमें कर लिए तो 3 बंजा 3, 3 तूजा 6 तो इधना answer हमें मिल गया चलिए next step में ध्यान दीजिए कैसे solution करेंगे तो यहां पर थोड़ी सी problem हो सकती है नहीं हो यहां पर note किये दे रहा है ठीक है देखिए I hope सम्मन में आ रहे होंगे आपको तो 13 x minus 54 लिखा तो minus 54 को ह हम LHS से RHS की और भेज देते हैं तो 13 x equal to क्या हो जाएगा यह हो जाएगा 63 और यह प्लस 54 यहां पर हम दो solution किये दे रहा है 13 x equal to क्या हो जाएगा उनको प्लस कर लिए 4 3 7 और 5 6 5 11 तो यह 117 हो जाएंगे 13 x multiply में इसको भीज़ेंगे डिवाइडेशन में हो जाएगा 117 अपन 13 13 9 117 तो x equal to 9 answer तो इस तरह आप question विल्कुल इजली कर सकते हैं कोई भी questions आपको दिये जाए बस थोड़े step by step का ध्यान दीजिए और कैसे हम करना है solution numbers पर ध्यान दीजिए और आपको find out x की value ही find out करनी है और x के answers आपको दिराएगा तो I hope यह simple equation समझ में आ रही होगे आपक तो देखिए A हो गया B हो गया C हो गया और इसी तरह questions दिये गए हैं और सभी questions में यहाँ पर भी D question में भी बिल्कुल सेम ऐसे ही है आपको पहले fraction दिये जाएंगे इसके बाद आप इसका LCM ले सकते हैं फिर multiplication करके बिल्कुल इजली कर सकते हैं E question में बिल्कुल सेम ऐसे ही ह और F question में भी ऐसे ही है यहीं आपको जो भी number दिये गए हैं उन numbers का आप ऐसी fraction multiplication करिए और सेम ऐसे ही question आप solution कर सकते हैं तो कोई बहुत difficult questions नहीं है कि आपको इनमें कोई difficult question लगे सभी questions ऐसे ही आपको दिये गए हैं चलिए देखें आपके questions एक दिये गए हैं आपको पढ़ा दे रहा हूं कि थोड़ा सा difficult यह भी लग रहा है तो क्योंकि F अगर मैं पढ़ा दूँगा तो D और E बिल्कु सेम इसी form पे दिये गा है ध्यान रखिएगा अगर हम आपको F पढ़ा रहे हैं तो D और E question बिल्कु सेम इसी types के कुछ questions आपको मिल जाएंगे तो वो question अब अचे आप सभी question कर सकते हैं तो इसलिए questions पी थोड़ा सा hummer पे भी ध्यान दीजेगा तो देखिए आप मैं F question पढ़ा रहा हूं F question पे ध्यान दीजे 5x minus 4 in brackets closes 8 minus x minus 3 in bracket closes 4 equal to x plus 6 in bracket closes 4 तो देखिए यहां बिल्कु सेम वही question उसी procedure के हैं आप दोखिए यहां पे fraction numbers आपको मिल हैं तो सबसे पहले क्या कर दिए सबसे पहले 8 और 4 का आप क्या दीजिए LCM 84 का मिल जाएगा 8 8 का diviation 8 में करेंगे वन टाइम यही पहले सबसे पहले diviation करते हैं 1 और 1 का multiply करेंगे 5 x minus 4 में तो आप इसे note कर लीजिए 5 x minus 4 minus 4 का diviation 8 में करेंगे 4 2 x 8 हो जाएगा और 2 का multiply के में करेंगे x-3 में एक्वाल टू x-6 और पान-4 सेम ऐसे प्रोचिजर आप नोट कर सकते हैं अब दिखिए solution कैसे करेंगे 1 का multiplication 5x में करेंगे तो यह क्या हो जागो 5x और minus 4 क्योंकि सेन नम्बर रहेंगे कोई तो होगी नहीं हाँ अब यहां पर ध्यान देने बाली व्यात है जब भी bracket के पहले नमबर दिये जाए उसका तो multiplication करेंगे ही करेंगे लेगिन अगर sign minus का हो तो हम ध्यान देंगे इसलिए इस question को मैंने पढ़ाया हुआ है जब minus का sign होगा तो minus का sign जे bracket के अंदर ले जाएंगे तो sign जो भी होँगे वो chain हो जाएंगे कैसे minus 2 के जब आँ multiply करोगा तो यह हो जाएगा minus 2x और minus 2 से multiply करेंगे 3 में तो यह हो जाएगा plus का 6 यह तो 3 जा 6 आप 6 लिखेंगे और minus minus का multiply करेंगे तो यह numerator पर number लिखे हो इनको पहले हम solution कर लेते हैं 5x minus 2x करेंगे तो यह हो जाएगा 3x क्यों 5x minus 2x minus 3x लिख लेंगे और minus 4 और plus 6 करेंगे तो यह हो जाएगा plus का 2 क्योंकि minus 4 और plus 6 यहीं 6 में से 4 minus करेंगे तो 2 answer हमको मिल जाएगा upon 8 equal to x plus 6 upon 4 चलिए अब देखें यहाँ पर एक बन गया fraction multiplication oh sorry fraction equal करके बन गए तो क्या करना है कि आपको अब इसका multiplication इससे हम लोग कर देंगे और इस number का multiplication हम लोग इस number से कर देंगे तो 4 का multiply करेंगे 3x plus 2 में और 8 का multiply करेंगे x plus 6 में तो यहाँ पर solution पर देहान दीजिए 4 का multiply करेंगे तो क्या हो जाएगा 4 3z 12x plus 4 2 is a 8 equal to 8 का multiply x में करेंगे तो 8x plus 8 6 is a 48 equal to अब देखें यहाँ पर जो भी numbers दिएगा x x 1 side और number number 1 side तो यहाँ पर देखें 12x लिखा हो तो 12x लिखा रहने दीजिए प्लस 8x इदर आप इसको ले आए तो यह हो जाएगा minus का 8x equal to और यह हो जाएगा 48 इदर लिखा हुआ इस plus 8 को इदर ले आए यह हो जाएगा minus का 8 ठीक है 12x में से 8x minus करेंगे यह क्या हो जाएगा 4x equal to 48 में से 8 minus करेंगे यह हो जाएगा 40 12 में से 8 minus करिए तो 4x आता है तो 4x लिख लिख लिए और 4x equal to क्या हो जाएगा आपका answer 40 ठीक चालिए यहाँ पर प्रॉब्लम हो सकती है आपको तो इसहाँ पर मैं नोट किये दे रहा हूँ देखिए यह पर 4x लिखा हुआ है तो 4x equal to 40 होगा 4x equal to क्या number मिल आपको 40 तो 4x equal to 40 number मिला हुआ है अब क्या करेंगे 4 multiply में इसको भीजेंगे तो क्या हो जाएगा divide तो x equal to क्या हो जाएगा 40 एपार 4 तो 4 tends of 40 तो x equal to answer क्या मिल गए आपको 10 that is answer तो इस तरह questions आप बिलकुल easily कर सकते हैं कोई इसमें problem नहीं कि आपको बहुत बड़े question दिएगा है बस अगर आप solve method wise करें step by step करेंगे तो कोई भी question से आपके simple equation के दिए जाए आपको कोई भी problem नहीं होगी same question ऐसे G, H, I, J question इसमें सभी question दिएगा यह सभी question आपको हमर के लिए दे रहे हैं और जो भी problem होगी आप मुझे share करिए और कोई queries हो तो भी बताइए कुछ improvement चाहते हो मेरे वीडियो में इससा कुछ improvement करके मुझे और पढ़ा दिया करें कैसे समझ में तो भी आप में नीचे comment box में जरूर लिखें तो मैं कुछ improvement भी करूंगा आपके जो भी class 7 के friends हो मेरे वीडियो को share भी कर दी जिसे उनकी help हो सके examination में अच्छे mark gain हो सके और आप हमारे चैनल पर नए हो अभी तक आपने subscribe नखियो subscribe जरू कर लिजिए bell icon पर पसकर जिसे आपको next video की notification भी आपको मिलती रहे हैं चले मिलते हैं next exercise 6.3 में next part next video में thanks for watching this video